जय हिंद दोस्तों, आपके हमारे यूट्यूब चैनल Sandhya Gyan में स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूं MMV का पार्ट 1, ठीक है, मॉडल पेपर जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं और जब तक एग्ज़ाम नहीं होगा तब तक आपके लिए एक एक प्रैक्टिस सेक्शन आता रहेगा दिन में। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। बताइए कि the compound of engine showing in this figure is generally made of, यानी कि नीचे आरेख में इंजन का घटक साधारणतया डैश डैश से बना है। तो क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ए, यानी कि कास्ट आयरन, यानी कि ढलवा लोहा से बना है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि what stroke of a four stroke cycle is show in figure given below, यानी नीचे दिए गए आरेख में फोर स्ट्रोक साइकिल का कौन सा स्ट्रोक दिखाया गया है। तो आप इस चित्र में देख सकते हैं, इसमें डी दिखाया गया है, यानी कि एग्जॉस्ट स्ट्रोक दिखाया गया है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। तीसरा देखिए कि which of this is connected at one end of the crankshaft, यानी निम्न में से किसे क्रैंकशाफ्ट के अंत में जोड़ा जाता है। तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि फ्लाई व्हील। ठीक है, फ्लाई व्हील से जोड़ा जाता है क्रैंकशाफ्ट के अंत में। ठीक है, चौथा देखते हैं कि, कि पेट्रोल का उष्मीय मान लगभग डैश डैश होता है। तो आपके नीचे ऑप्शन दिया है, बताइए क्या होता है। अगर आपको कोई भी आंसर आता है तो आप उसे कॉपी में लिखते रहें और या फिर नीचे जब वीडियो ख़त्म हो जाए तो कमेंट बॉक्स में बता दें अपना स्कोर। ठीक है, तो चलिए इसका सही आंसर बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी। बताइए कि what is type of supercharger showing in figure given below, तो नीचे आरेख में किस प्रकार का सुपरचार्जर दिखाया गया है। आपको इस फिगर में दिख नहीं रहा होगा कि इसमें क्या दिखाया गया है। ठीक है, इस फिगर में आपको दिख नहीं रहा होगा कि क्या दिखाया गया है। तो चलिए इसका सही आंसर मैं बता देता हूँ। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ये वेन प्रकार का है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी वेन प्रकार का, यानी कि वेन टाइप का है। चलिए आगे देखते हैं कि क्या होगा। बताइए कि name of four types of roller bearing show below correctly from left to right, यानी नीचे दिए गए चार प्रकार के रोलर बियरिंग का नाम दाएँ से बाएँ सही क्रम में बताइए।
तो इसका मैं आपको सही आंसर बता देता हूँ क्या होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। यानी कि पहले आपके क्या है, सिलेंड्रिकल है, फिर टैपर, फिर बैरल, फिर निडल, ठीक है। बाएँ से दाएँ क्रम में सही आंसर यही होगा, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि which statement is not true about petrol system of lubrication, यानी लुब्रिकेशन के पेट्रोलिंग सिस्टम के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो इसका मैं आपको सही आंसर बता देता हूँ। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पेट्रोल के साथ दो परसेंट से तीन परसेंट ऑयल मिलाया जाता है, मतलब ये सही नहीं है, बाकी सब सही है इसमें, बाकी सब सही है कि यानी कि यह स्कूटर और मोटर साइकिल जैसे टू स्ट्रोक पेट्रोल इंजन में प्रयुक्त होता है, ये भी सही है। आपका lubrication oil is mixed with petrol, यानी लुब्रिकेशन ऑयल को पेट्रोल के साथ मिलाया जाता है, ये भी आपका सही है। इसमें सी गलत है और बाकी डी भी आपका सही है कि एक पृथक ऑयल पंप का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि two types of automotive engine lubricating systems are dash dash, यानी कि दो प्रकार के automotive lubricating system dash dash है, तो क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि छींटा और दाब, यानी कि स्प्लेशल्स एंड प्रेशर, ठीक है। आपको मैं ऑप्शन नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि ऑप्शन बोलने से टाइम वेस्ट होगा तो आपका भी टाइम वेस्ट होगा, इसलिए मैं ऊपर का इंग्लिश और हिंदी दोनों में बोलता हूँ, तो आप उस समय अगर हिंदी मीडियम के ऑप्शन देख लीजिए और इंग्लिश मीडियम के तो ऑप्शन देख लीजिए, तो मैं आपको ऑप्शन सीधा आंसर बताऊंगा, ठीक है। नवा बताइए कि फाइव एस की अवधारणा से पहला एस है, यानी कि in the five S concept the first S is, मतलब क्या, सॉर्ट मतलब छांटना, या सेट इन ऑर्डर यानी क्रम में लगाना, या साइन माने चमकना, या स्टैंडर्डाइज यानी कि मानवीकृत करना। तो ये सब बोलने में समय लगता है, ठीक है। इसे मैं डायरेक्ट आंसर आपको बता देता हूँ कि इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि छांटना, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सॉर्ट्स, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि which type of wear of cylinder liner take place due to burning of heavy fuel oil in combustion place. तो बताइए दहन स्थान में भारी मात्रा में ईंधन के जलने के कारण किस प्रकार का सिलेंडर लाइनर में घिसावट होती है? तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, यानी कि कोरोसेस, कोरोशन यानी कि क्षय, मतलब क्षय मतलब क्षय होता है उसका, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। सी नंबर बताइए कि the principle of working To radiator in cooling system is to dash dash, यानी शीतलन प्रणाली में रेडिएटर का कार्यकारी सिद्धांत क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, यानी कि गर्म पानी बड़े क्षेत्र में फैलता है, ठीक है, यही इसका कार्यकारी प्रभाव है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि यदि शीतलन प्रणाली में थर्मोस्टेट वाल्व बंद रहता है तो क्या घटने की संभावना होती है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक, यानी कि इंजन का अत्यधिक गर्म होना, ठीक है, यानी कि ओवरहॉलिंग ऑफ इंजन, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि गजन पिन का क्या कार्य होता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, यानी कि to connect piston and connecting rod, यानी पिस्टन और कनेक्टिंग रॉड से जोड़ना, यही गजन पिन का कार्य होता है, यह इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आगे देख, बताइए कि राड के तरफ के थ्रस्ट को जोड़ने के लिए पिस्टन को कौन सा पार्ट्स बेयरिंग के रूप में कार्य करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पिस्टन स्कर्ट कार्य करता है, ठीक है, पिस्टन स्कर्ट कार्य करता है राड के एक तरफ के थ्रस्ट को जोड़ने के लिए पिस्टन को। चलिए आगे देखते हैं। फोर स्ट्रोक इंजन में, फोर स्ट्रोक इंजन में स्ट्रोक डैश डैश के दौरान इंजन द्वारा ऊर्जा का खपत होता है, तो इसका सही आंसर बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका इनलेट कंप्रेशन एग्जॉस्ट, ठीक है, इनलेट कंप्रेशन और एग्जॉस्ट। चलिए आगे देखते हैं। टाइमिंग बेल्ट इन दो घटकों को जोड़ता है ताकि वाल्व पिस्टन के साथ साथ हो, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, यानी कि क्रैंकशाफ्ट और कैमशाफ्ट। ये मैं जो आपको बोला बता रहा हूँ, ये आप एक कॉपी पेन लेकर वहीं पे लिख लीजिए, ठीक है। एक तरफ आप क्वेश्चन लिख लीजिए कि टाइमिंग बेल्ट इन दो घटकों को जोड़ता है ताकि पिस्टन वाल्व के साथ साथ हो, तो इसका डैश करके आंसर लिख दीजिए कि क्रैंकशाफ्ट और कैमशाफ्ट, ठीक है। तो ऐसा वीडियो को पॉज पॉज करके लिख लीजिए, तो इससे क्या होगा कि आपको याद भी रहेगा, तो आप पेपर में एग्जैक्ट आंसर लगा के आएंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। निम्न में कौन आयल प्रेशर से आयल प्रेशर के निम्न होने को संभावित कारण नहीं है, ठीक है, आयल प्रेशर के निम्न होने का संभावित कारण नहीं है, तो क्या होगा? तो इसका ऑप्शन नंबर होगा डी होगा, ठीक है, यानी कि फ्यूली इग्निशन यानी दोषपूर्ण प्रज्वलन, ठीक है, ये नहीं होगा। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि किस प्रकार का एग्जॉस्ट सिस्टम से उच्च दबाव इंजन की पावर प्रभावित होती है, तो इसका क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पावर इज डिक्रीज, यानी पावर घटता है। यानी कि किस प्रकार की एग्जॉस्ट सिस्टम से उच्च दबाव इंजन की पावर प्रभावित होती है, तो यानी पावर घटता है। बताइए कि आंतरिक दहन इंजन में वह पद जो इंजन अनुपात के सापेक्ष आदर्श वायु को बताता है डैश डैश होता है, तो क्या होता है? इसका होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि स्टोइकियोमेट्रिक पॉइंट, यानी कि स्टोकियोमेट्रिक पॉइंट। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि उत्प्रेरक परिवर्तन का उद्देश्य डैश डैश कम करना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा जहरीला गैस निकालना। ठीक है, ये आपका बीस क्वेश्चन हो गया है, तो बीस क्वेश्चन तक करते हैं, आगे भी है हमारे पास क्वेश्चन, लेकिन वो कल करेंगे। ठीक है, तो चलिए बीस बीस का क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि बीस बीस चालीस ऐसे ही आपका क्वेश्चन होगा। ठीक है, सौ तक। तो चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।